दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर रहे हैं सुप्रीम कोट की डिसीजन के साथ में जो की अडानी ग्रूप को लेकर निकल कर आया है काफी इंपोर्टीन डिसीजन यहां पर अडानी ग्रूप की कमपनी के फेवर में आते वे देखने को मिल रहा है जिसके आपको पता है कि अडानी ग्रूप की कमपनी अडानी पावर ने कोर्बा विस्ट पावर को अक्वाइर किया था जिसको लेकर एक resolutions plan अडानी ग्रूप लेकर आई थी लेकिन जो opposite party थी उसने यहाँ पर high court के अंदर अपनी याशी का दर्च करी थी लेकिन high court ने भी जो decision था वो अडानी ग्रूप के favor में सुनाया था जिसके बाद जो opposition party है वो supreme court के पास चले गई थी तो यहाँ पर आज के दिन supreme court का decision निकल कर आ चुका है जो कि अडानी ग्रूप के favor में आते भी देखने को मिल रहा है क्या है complete news आईए जानते हैं आप देख सकते हैं the supreme court upheld on Friday the decision on the NCLT याने कि national company law tribunal which had approved the resolution plan submitted by अडानी पावर लिमिटेट for korba west power company तो ultimately अडानी पावर korba west power company को acquire करने के लिए जो resolution plan लेकर आई थी उसको जो मन्जूरी है वो supreme court की तरफ से मिल चुकी है there were no ambiguities in the findings of the appellate tribunal as they reflect that the resolution plan तो यहाँ पर काफी बड़ी खुशकपरी shareholders के लिए आते हुए देखने को मिल रही है साथ second update की बात करें तो Indian government has not intervened in Adani crisis संजीव सन्याल की तरफ से एक बड़ी update आते हुए देखने को मिल रही है Indian government ने यहाँ पर clear कर दिया है कि यहाँ पर जो Adani group के उपर allegations हिंडनबर की तरफ से लगाये गए है और से भी उस पर जो भी investigations कर रहा है उसमें government बिलकुल भी involved नहीं होगी आप देख सकते हैं आजी के दिन यह report निकल कर आई है जिसमें the administration of India Prime Minister Narayan Modi has not intervened in the Adani group's tersal with a US short seller that caused a root in the companies तो यहाँ पर जो economic advisor is संजीव सैन उन्होंने clear कर दिया है कि Prime Minister का इसमें involvement बिलकुल भी यहाँ पर important नहीं है और वो यहाँ पर important नहीं होगी क्योंकि से भी अपने part पर पूरी तरीके से जांच कर रहा है The government has not intervened anywhere संयल, a member of Prime Minister Economic Advisor Council said in an interview in New York Nobody having to rescue anyone in our system तो यहाँ पर काफी बड़ी update समय आज की दिन आते वे देखने को मिल रही है Prime Minister की तरफ से तो no doubt यह भी एक बड़ी update समय देखने को मिल रही है साधी साथ कल के दिन Adani Group की दो कमपनियों को ASM List की stage 2 से stage 1 में shift किया गया है जिसमें Adani Transmission और Adani Total Gas का नाम हमें देखने को मिल रहा है Monday के दिन से यह circular effective होते वे हमें देखने को मिल रहा है जिसके चलते यह दोनों shares काफी ज़दा focus में रहने वाले है तो ultimately Adani Transmission, Adani Total Gas और Adani Power को लेकर updates निकल कर आ चुकी है कल के दिन या फिर आज Late Night Adani Group की बाकी कमपनियों को लेकर भी कुछ बड़ी updates निकल कर आती है तो वो आपके साथ share कर दी जाएगी लेकिन उसके बिले अभी तक आपने आप ही के अपने नई YouTube चैनल याने की बाजार की खबर के second official YouTube चैनल Invest for Success को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए लिंक आपको description box में मिल जाएगी करना चाहते हैं तो भी आपको कौनसे stock selection करना है या फिर अगर आप 10,000 एक लाग का भी investment करना चाहते हैं तो साधी साथ जो stock market की classes आपको PRAか profiles में, प्रोवाइट करी जा रहेजे वो यहाँ पर आपको weekend में, free of cost प्रोवाइट करी जाएगी हर weekend आपको यहाँ पर कुछ learning purpose से ही सीखने को मिलने वाला है additional तो ये channel बहुत important होने वाला है आपकी investing journey के लिए तो channel की link आपको description box में मिल जाएगी जल्दी से इस channel को subscribe करके bell icon को press करना मत बुलेगा बहुत जल्दी इस channel पर videos live होना start होने वाली है तो मिलते हैं next video में तब तक के लिए stay connected stay updated